प्रधान मंत्री दो हजार चौबिस के चुनाव का अपना जुम्ला पत्र घोशित किया है इस जुम्ले पत्र में जो जो वादे भारतिय जन्ता पार्टी ने पिछले दस साल से पूरे नहीं किये उसका पूरा कच्चा चिठा सामने आ गया है यही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं जिनोंने दो हजार चौदा में जब चुनाव लड़ा तो उनका सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण वादा था देश के युवाओं को बहुत हुई बेरोजगारी की मार अब की बार मोदी सरकार मोदी जी ने वादा किया था या यह कहें कि 2014 में भी मोदी जी ने जुमला दिया था कि हम हर साल दो करोड नौकरियां देने वाले हैं लेकिन आज 10 साल बाद 2024 के इस जुमले पत्र में वो नौकरियों का आंकड़ा देने को भी तैयार नहीं है कहीं पर इस 75 पेज के डॉक्यूमेंट में यह आकड़ा नहीं दिया है मोदी जी ने कि 10 साल में कितने युवाओं को बेरोजगारी दिया दूसरी बार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने खुद देश के संसद में आकड़ा दिया है कि 10 साल के अंदर 20 करोड तो छोड़िये 2 करोड नौक्रियां तक पैदा नहीं हुई है मोदी जी ने तो आंकड़ा नहीं दिया पर मैं आपको आंकड़ा देती हूँ बेरोजगारी का आज भारत के इतिहास में 45 साल में सबसे जादा बेरोजगारी है आज भारत में यूथ इंप्लॉइमेंट और टाइम लो पर है युवाओं के आकड़ों को अगर हम देखने जाएं तो हमारे देश में 25 परसेंट यूवा बेरोजगार है अगर हम ग्रैजुएट्स का इंप्लॉइमेंट और अनिंप्लॉइमेंट का आकड़ा देखने जाएं तो आज भारत देश में ग्रैजुएशन करने वाले 45 परसेंट यूवाओं के पास रोजगार नहीं है यह है मोदी जी के 10 साल के वादे यह है जो मोदी जी ने पिछले 10 साल में इस देश के युवाओं के लिए किया दूसरा जो मोदी जी ने 2014 में वादा किया था जो उनका दूसरा सबसे बड़ा स्लोगन था जो उनका दूसरा सबसे बड़ा जुमला था बहुत हुई महंगाई की वार अब की बार मोदी सरकार महंगाई कितनी कम हुई है उसका तो आंकड़ा मोदी जी दे नहीं सकते हैं लेकिन अगर आप पिछले दस साल के कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स उठा के देखिए तो दस साल में क्यूमुलेटिव रूप में दस साल में टोटल में 2014 से 2014 तक भारत में 70 प्रतिशत महंगाई बढ़ी है ये पूरे दुनिया के देशों में तर्की के बाद दूसरे नंबर पर है भारत नौकरियों में उपर नहीं है भारत आथिक विकास में आगे नहीं है भारत जीडीपी में उपर नहीं है लेकिन दुनिया के आंकड़ों में इंटरनेशनल आंकडों में महेंगाई में दुनिया में नंबर दो पर मोदी जी ने भारत को पहुँचा दिया मोदी जी ने 2014 में एक और जुमला दिया था उन्होंने कहा था कि हम किसानों की आए को दुगना करेंगे ये दस साल पहले मोदी जी ने वादा किया था आज इस वादे से भाग गए है इस 75 पन्ने के डॉक्यूमेंट में इस 75 पन्ने के जुमला पत्र में आज मोदी जी ये कह भी नहीं पा रहे है आज भारतिय जंता कह भी नहीं पा रही है कि हम किसानों की आए को दुगना करेंगे ये वो सरकार है जिसने किसानों की आए को दुगना करना तो छोड़िये तीन किसान विरोधी काले कानून संसद में पास किये इन तीन किसान विरोधी काले कानूनों के खिलाफ महीनों तक देश भर से किसान दिल्ली के बॉर्डर पर बैठे रहे साड़े साथ सो से जादा किसान शहीद हो गए लेकिन मोदी जी फिर भी किसानों से नहीं मिले किसानों सिर्फ वादा करके कि हम ये तीनों कानून वापस ले रहे हैं हम MSP का कानून लेके आएंगे किसान अंदोलन को खतम करवाया लेकिन आज तक मोदी जी MSP का कानून नहीं लेके आए जब दो महीने पहले किसान फिर से दिल ली आके शांती पूर्ण प्रदर्शन करना चाहते थे तो देश के अंदर मोदी जी ने किसानों के विरोध में सरहद बना दी दो दो चार चार फुट बड़े बड़े कील लगा दिये ऐसी सरहद बना दी ऐसी तारें लगा दी ऐसे कील लगा दिये जो शायद भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर पे भी नहीं मिलेंगे ऐसे किसान विरोधी सरकार का नित्रित्व कर रहे हैं प्रदान मंतरी नरेंद्र मोटी जी और आज अगर आप इस जुमले पत्र को उठाके देखिए तो कहीं पर भी फार्मर्स इंकम की बात नहीं है दस साल में अपने वादे से मुकर गई भारत ये जन्ता पाटी आप इस जुमला पत्र को उठाके देखिए कहीं पर भी MSP के कानून की बात नहीं है किसानों से अपने वादे को दिये हुए वादे को मुकर गई भारत ये जन्ता पाटी ना सिर्फ युवाओं के साथ अत्याचार हुआ ना सिर्फ महंगाई बढ़िए ना सिर्फ किसानों के साथ अत्याचार हुआ शिक्शा और स्वास्थ के नाम पर भी भारतिय जन्ता पाटी ने इस देश के लोगों को धोका लिया युवाओं को क्या चाहिए? युवाओं को एक तरफ नौकरियां चाहिए और उससे पहले अच्छी शिक्षा चाहिए. जहां एक तरफ अर्विन के इज्रिवाल जी की सरकार है, दिल्ली में, पंजाब में आमादमी पाटी की सरकार है, वो शिक्षा का बजट बढ़ाकर सरका सरकारी स्कूल धट रहे हैं 2014 में पूरे भारत में मिलाकर 11 लाक सरकारी स्कूल होते थे आज यह मोदी जी के 10 साल की सरकार के बाद यह आख्डा एक लाक स्कूल से कम हो गया है और आज पूरे भारत में सिर्फ 10 से लाग सरकारी स्कूल रह गए हैं आज इस जुमला पत्र में मोदी जी कहते हैं बीजेपी कहती है कि हम अच्छी स्वास्त की सुविधा देंगे आयुशमान भारत के माध्यम से देंगे इस से बड़ा जुमला शायद इस पूरे जुमले पत्र में कहीं नहीं होगा जिस पूरे देश भर में आयुशमान भारत पर पूरा खर्चा मात्र आठ हजार करोड हुआ है जो दिल्ली जैसे छोटे से राजी के भी स्वास्त बज़ेट से कम हैं दिल्ली का हेल्थ का बज़ेट साड़े नौ हजार करोड रुपे है प्रतिव वर्ष और पूरे देश में ज जिस आयुशमान भारत योजना के माध्यम से जुमले दिये जा रही हैं कि हम स्वास्त की सुविधा देंगे उस आयुशमान भारत पर पिछले साल मात्र आठ हजार करोड रुप्या खच हुआ है अरे आयुशमान भारत से इलाज कैसे देंगे अगर हस्पताल ही नहीं सुपर स्पेश्यालिटी हॉस्पिटल नहीं होंगे टेस्टिंग की सुविधा नहीं होगी तो आयुशमान भारत की स्कीम से लोग पैसे से इलाज करवाएंगे लोग ड्रिप के माध्यम से पैसा चड़ाएंगे आज इस देश के लोगों को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने और भारतिय जन्ता पार्टी ने दस साल में अपने जुमलों के माध्यम से धोखा दिया आज इस देश की युवा बेरोजगारी से परिशान है आज इस देश की ग्रहनी महगाई से परिशान है सिलेंडर का दाम 300 रुपे से 1200 रुपे पहुँच गया डीजल का दाम 55 रुपे से 90 रुपे पहुँच गया पेट्रोल का दाम 75 रुपे से 100 रुपे पर पहुँच गया आज इस देश के हर परिवार को अपना खर्चा चलाने में दिक्कत हो रही है आज किसान के पास अपनी फसल बेचने का तरीका नहीं है अपनी आए बढ़ाने का तरीका नहीं है आज बच्चों के लिए सरकारी नहीं है देश के किसी नागरिक के लिए स्वास्त की सुविधा नहीं है तो आज जो जुमला पत्र भारतिय जनता पार्टी ने रिलीज किया है देश के कोई भी लोग उस पर विश्वास नहीं करने वाले हैं